हेलो दोस्तों, काफ़ी सारे दोस्तों के comment आ रहे हैं, भाई हमारा demat account में जो पैसा था वो डिडक्ट हो चुका है एंड वहाँ पे जीरो बैलेंस शो कर रहा है, इसका क्या रीज़न हो सकता है ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो पहली बात दोस्तों, अगर आपका demat account में से पैसा कट हुआ है या फिर ऐड हुआ है तो इसके लिए आपको पहले अपना स्टेटमेंट चेक करना चाहिए। जहाँ पे आपका बैलेंस ऐड रहता है उसके नीचे में आपको व्यू स्टेटमेंट का ऑप्शन रहता है, उसको आप लोग जाके चेक कर सकते हैं कि आपका पैसा ऐड हुआ है तो कितना हुआ है एंड डिडक्ट हुआ है तो कितना हुआ है एंड किस वजह से हुआ है, वो आप लोग चेक कर सकते हैं। अभी दोस्तों अगर आपका जीरो बैलेंस शो कर रहा है तो इसका रीज़न ये है दोस्तों, सेबी का जो रूल है कि quarterly settlement वाला, यानी कोई भी ब्रोकर आपका पैसा है वो अपने demat account में ऐड नहीं रख सकता कि quarterly settlement करना होता है सेबी के रूल के अनुसार। अगर आप अपना पैसा यूज़ करते हैं या फिर नहीं भी करते हैं तो भी आपका अपना जो पैसा है वो quarterly ऑटोमेटिकली आपके बैंक अकाउंट में सेटल कर दिया जाएगा। तो आप लोग एक बार अपना बैंक अकाउंट चेक कर लीजिएगा, शायद आपका पैसा आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया है। अगर आपका बैलेंस वहाँ पे था तो ऑटोमेटिकली आपका पैसा है वो क्रेडिट कर दिया है, क्योंकि सेबी का रूल होता है दोस्तों कि हर तीन महीने से quarterly settlement होता है। जैसे कि अभी मार्च एंड हुआ है तो अभी आपका पैसा ऑटोमेटिकली बैंक अकाउंट में जमा कर दिया है। अब उसके तीन महीने बाद फिर से अगर आपका पैसा आपके demat account में रहेगा तो वो भी आपका ऑटोमेटिकली आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। चाहे आप लोग अपना पैसा यूज़ करते हैं या फिर नहीं भी करते हैं तो भी आपका पैसा वहाँ पे अपने बैंक अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा। इसके अलावा दोस्तों जो भी आपने शेयर खरीद रखे हैं वो पैसा कहीं नहीं जाने वाला, वो आपको पोर्टफोलियो में शेयरों का जो वैल्यू है वो देखने को मिल जाएगा। बट आपका जो बैलेंस ऐसे ही पड़ा रहेगा जिसको आप लोग trading और इन्वेस्टमेंट के लिए यूज़ करना चाहते हैं, वही पैसा आपके बैंक अकाउंट में ऑटोमेटिकली क्रेडिट कर दिया जाएगा। तो एक बार आप लोग चेक कर लीजिएगा आपके बैंक अकाउंट को, आपका पैसा कहीं नहीं जाने वाला है, डरने की आपको ज़रूरत नहीं है। इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।